साथियों, जिस तरह से बजट पेश किया गया उसको लेकर बहन कुमारी मायावती जी भड़क चुकी हैं और बीजेपी की पोल खोल के रख दी है। और वहीं साथियों, आकाश आनंद भी इस समय गुस्से में लग रहे हैं, बहुत बड़ा बयान दिया है, सब कुछ हम आपको बताएंगे। साथियों, मैं अखिलेश कुमार और आप देख रहे हैं AkgMedia। साथियों, जिस तरह से वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण बयान दे रही थी बजट पेश को लेकर, कहीं ना कहीं ऐसा लग नहीं रहा था कि बजट पेश कर रही हैं और या कहीं कोई राजनीतिक भाषण दे रही हैं। और वहीं बात कर लें राष्ट्रपति महोदय की, तो उनका भी ऐसा ही भाषण था जैसे लग रहा है कोई राजनीतिक भाषण दे रहे हैं, बजट पेश करना बहुत दूर की बात है। और वहीं साथियों, आपको बता दें, बहन कुमारी मायावती ने ट्वीट करके लिखा, केंद्र सरकार द्वारा लोकसभा चुनाव से पूर्व संसद में आज पेश बजट जमीनी वास्तविकता से दूर चुनावी लुभाने वाला ज्यादा। इस प्रकार देश की जनता की आभार, गरीबी, बेरोजगारी व बढ़ती हुई महंगाई आदि से ग्रस्त जीवन को नकारना आदि दुखद व चिंतनीय है। यह बहन जी ने अपने पहले बयान में लिखा और वहीं आगे लिखा, इसके साथ ही देश की अर्थव्यवस्था व विकास संबंधित सरकारी दावों व वादों में जमीनी सच्चाई होती तो फिर यहाँ के 80 करोड़ से अधिक लोगों को फ्री राशन में का मोहताज जीवन जीने का मजबूर नहीं होना पड़ता। बहन जी ने बड़ी बात लिख दी है कि जिस तरह से महंगाई, गरीबी और बेरोजगारी को लेकर कोई मुद्दा नहीं उठा रही सरकार, केवल धर्म के नाम पर राजनीति कर रही है। और ऐसा कहना भी लाजमी होगा कि जिस तरह से बीजेपी सरकार धर्म पर राजनीति कर रही है। और वहीं साथियों, बहन ने जिस तरह से लिखा, 80 करोड़ हमारे देश की जनता आज फ्री राशन की मोहताज है। जिस तरह से ये चुनाव लड़ते हैं धर्म के नाम पर, अगर ये चुनाव लड़ेंगे महंगाई, गरीबी, बेरोजगारी और किसानों की आय को लेकर, तो कहीं ना कहीं जो हमारे देश के 80 करोड़ लोग राशन फ्री के लिए मोहताज हैं, उनको कहीं ना कहीं सुधार मिलेगा। तो बहन जी ने इनको इनकी बड़ी पोल खोलते हुए बयान दिया है। और वहीं साथियों, आकाश आनंद ने लिखा, मंदी की आहट में दुनिया की बड़ी से बड़ी अर्थव्यवस्थाएं डरी हुई और खास तौर से भारत में लगातार घट रही है मांग, मन, मंदी की मुख्य वजह बनी हुई है। ऐसे में इस बजट में लोगों के हाथ में कुछ पैसा आता तो शायद इनसे इससे डिमांड बढ़ती और अर्थव्यवस्थाओं को फायदा पहुंचता, लेकिन इस उदासीन बजट में ना तो किसानों को कुछ मिला, ना लघु उद्योगों और ना ही गरीबों को। सबसे बुरा हाल मिडिल क्लास का, जिसे हर बार की तरह इस बार भी सिर्फ धन्यवाद और झूठी उम्मीद का चश्मा पहना दिया पहनाकर वित्त मंत्री ने काम चला लिया। वैसे भी देश के मध्य वर्गों की चिंताओं से इस सरकार ने बरसों से ही नाता तोड़ लिया है। और जिस तरह से आकाश आनंद ने बीजेपी की पोल खोलते हुए मुंह तोड़ जवाब दिया है उनको बजट को लेकर।